नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव और हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी इंद्रमोहन। देखिए, बिहार में अभी सबसे ज्यादा जो चर्चा हो रही है वो कैबिनेट विस्तार को लेकर हो रही है। नीतीश कुमार के आठ मंत्री हैं, वो फिलहाल सरकार चला रहे हैं, नीतीश कुमार को मिलाकर, नीतीश कुमार खुद मुख्यमंत्री हैं, लेकिन अब विपक्ष लगातार हमलावर है। तेजस्वी यादव से लेकर आरजेडी के तमाम नेता ये सवाल पूछ रहे हैं कि बताइए मुख्यमंत्री जी, आखिर कैबिनेट विस्तार क्यों नहीं हो रहा है, इसमें क्या पेंच फंसा हुआ है और आखिरकार भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू की जब इतनी अच्छी सरकार चल रही है तो कैबिनेट विस्तार क्यों नहीं हो रहा है। मुख्यमंत्री भी कई दफा टिप्पणी कर चुके हैं कि हो जाएगा समय आने पर, लेकिन सवाल यह है कि एक ही विभाग को, मतलब एक ही मंत्री कई विभागों को जब चलाएंगे तो कामकाज प्रभावित होता है, क्योंकि यही सवाल तेजस्वी यादव से भी पूछा जा रहा था। आज इसी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे, हमारे साथ इंद्रमोहन सर है। इंद्रमोहन सर, कैबिनेट विस्तार को लेकर अब धीरे-धीरे आरजेडी जो है मुखर हो रही है और लगातार नीतीश कुमार से सवाल पूछा जा रहा है कि बताइए कैबिनेट विस्तार कब होगा, क्यों नहीं हो रहा है?
बिल्कुल, बिहार में ऐसा होता नहीं। अमूमन जो है सरकार बनने के कुछ दिनों के बाद ही कैबिनेट विस्तार हो जाता है, लेकिन अब लगभग महीने दिन हो गए और कैबिनेट विस्तार नहीं हो पाया। औसत एक मंत्री के पास, उप मुख्यमंत्री को भी जोड़ ले तो एक मंत्री के पास छह छह विभाग हैं, बल्कि किसी किसी मंत्री के पास जो उप मुख्यमंत्री उनके पास नौ विभाग हैं। अगर वो एक विभाग को एक घंटे का भी समय दे तो पूरा दिन उनका एक ही विभाग में सिर्फ एक घंटे में निकल जाता है। तो आप सोच लीजिए कि विकास की फाइल दौड़ रही है या खिसक रही है, ये देखना बड़ा दिलचस्प है। दूसरी बड़ी बात, नीतीश कुमार ये कहते हैं कि सब कुछ ठीक है, वो खुद मीडिया के सामने आकर कहते हैं सब कुछ ठीक है, तय समय पर हो जाएगा, लेकिन तय समय पर होगा कैसे, ये एक बड़ा सवाल है। इसके पीछे राजनीतिक जानकार कई तरह के तर्क देते हैं। बड़ा तर्क, जो सबसे बड़ा तर्क ये है कि नीतीश कुमार ने एक कंडीशन लगाई थी। उनकी कंडीशन ये थी कि बिहार में लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव साथ कराए जाएं। हालांकि bjp, बिल्कुल bjp इसके पक्ष में नहीं थी, चूंकि सरकार को अभी एक साल और बाकी है।
उनके मन में हमेशा ये रहता है।
bjp के लिए पहली प्रायोरिटी लोकसभा चुनाव में बिहार की 40 सीटों में से 40 सीटें जीतनी है। वहीं दूसरी ओर नीतीश कुमार ये इसलिए चाहते थे क्योंकि अगर इसके साथ विधानसभा चुनाव होता है तो जो पिछली बार विधानसभा चुनाव में हुआ ऐसा नहीं हो पाएगा। मतलब अगर चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी जैसी कोई भी समर्थक दल अगर पीछे हट जाते हैं, एनडीए से समर्थन हटाते हैं और जेडीयू के खिलाफ अगर कैंडिडेट उतार देते तो जेडीयू को मुश्किल होती।
हम्म। हम्म।
और ऐसे परिवेश में जब चुनाव साथ होंगे तो जेडीयू भी बड़ी पार्टी हो सकती है, उनके भी विधायक 45 से बढ़कर 70-80 तक पहुंच सकते हैं।
हम्म।
नीतीश कुमार की मंशा यही थी कि अगर चुनाव साथ हो तो कोई परेशानी नहीं होगी, लेकिन बड़ी दिक्कत यह है कि Cabinet Expansion इसलिए भी रुका हुआ है क्योंकि आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव है और डर इस बात का है कि जिसे मंत्री नहीं बनाया जाए, क्या वो सांसद बनने के लिए पार्टी छोड़ सकता है?
नहीं, लेकिन एक सवाल इसमें है सर, इसका जवाब दीजिए। और कई बार हम लोग जब कोई वीडियो लगाते हैं तो अगर इससे जुड़ा हुआ, कैबिनेट विस्तार से जुड़ा हुआ, तो दर्शक नीचे कमेंट करते हैं और पूछते हैं कि अगर जो नीतीश कुमार के साथ मंत्री थे, मतलब महागठबंधन की जब सरकार जेडीयू कोटे के, अगर उनका पत्ता, जैसे संजय सिंह तो संजय झा तो चले गए राज्यसभा, उनकी जगह पर कोई दूसरा आएगा तो अन्य जो नेता हैं जेडीयू के, विधायक हैं, लंबे समय से विधायक रहे हैं, अगर उनको मंत्री नहीं बनाया जाएगा तो पार्टी में एक विद्रोह की भी स्थिति पैदा हो सकती है।
जेडीयू के कोटे। देखिए, जेडीयू में दो धड़े काम कर रहे हैं। एक जो नीतीश कुमार के साथ लगातार मंत्री मंडल में शामिल रहे हैं, ये जेडीयू की टीम, अब आप इसे टीम ए ही कहिए, जो लगातार एक्टिव है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनमें से कुछ मंत्री बन गए हैं, कुछ इस इंतजार में है कि कैबिनेट विस्तार जब भी होगा उन्हें मंत्री पद जरूर दे दिया जाएगा।
हम्म।
लेकिन इंतजार कर रहे बाकी विधायक भी हैं, जो हमने बहुमत परीक्षण के तरह देखा कि किस तरीके से नाराजगी थी। लेकिन अगर अब इन्हें मंत्री पद नहीं दिया जाता है तो मुश्किल शुरू होती है।
हम्म।
यहीं पे असली पेच है कि अगर इन्हें मंत्री पद नहीं दिया जाएगा और इन्हें सांसदी का भी टिकट ना दिया जाए, अगर वो उन्हें सांसदी का भी टिकट ना दिया जाए तो परेशानी ये होगी कि ये कहीं और से, यानी कि दूसरे गठबंधन की तरफ से लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव लड़ते वक्त जरूरी नहीं कि उन्हें विधानसभा के सदस्य के पद से इस्तीफा देना पड़े।
हम्म। जैसे गोपाल मंडल देखिए लगातार वो कह रहे हैं। हम्म। इस्तीफा देना पड़े, हाँ।
अगर वो जीत गए तो उनके लिए पौ बारह है, वो सांसद हो जाएंगे। अगर वो हार गए तो फिर भी विधायक बने रहेंगे, लेकिन अगर वो पार्टी बदल लेंगे तो उनकी सदस्यता चली जाएगी।
हम्म।
ये एक समस्या है। तो सदस्यता जाने के क्रम में लेकिन एक बड़ा स्टेक उनके लिए लगता है कि अगर मंत्री पद नहीं तो चूंकि चुनाव को एक ही साल बचा हुआ है, और ऐसे केस में यह भी हो सकता है कि सरकार का मैजिक फिगर ही कम हो जाएगा, यानी कि जो बहुमत का आंकड़ा है बिहार में, अगर जेडीयू में टूट हो जाती है, कुछ विधायक चले जाते हैं महागठबंधन से लोकसभा का चुनाव लड़ने, तो नंबर गेम इधर कम हो जाएगा और आरजेडी का बढ़ जाएगा, जिसका फायदा मिल सकता है, यानी कि सरकार पे भी संकट बरकरार है।
हम्म।
तो नीतीश कुमार को यहाँ Cabinet Expansion में इसलिए भी देरी हो रही है क्योंकि उन्हें सरकार का संकट रोकना है, लोकसभा चुनाव में जो पूरी सभी गोटियों को सेट करना है उसमें भी लगे हुए हैं। साथ ही साथ कोशिश ये भी है कि विधानसभा चुनाव पर उनका फोकस हो ताकि विधानसभा चुनाव में पार्टी नंबर वन पार्टी बन सके।
लेकिन जो आरजेडी का दबाव आ रहा है, ये आखिरी सवाल होगा, आरजेडी का दबाव, चाहे उनके जो पूर्व मंत्री हैं आरजेडी कोटे के नीतीश कैबिनेट में वो हों, या फिर उनके प्रवक्ता हों, या खुद तेजस्वी यादव हों, लगातार नीतीश कुमार पर यह प्रेशर बना रहे हैं और ऐसा लगता है कि इस प्रेशर के जरिए वो नीतीश को कमतर दिखा रहे हैं। मतलब भारतीय जनता पार्टी में नीतीश कुमार आने के बाद सहज हैं या नहीं है, ये लगातार अगर तेजस्वी इस तरह से हमला बोलते हैं तो नीतीश कुमार का मनोबल वो तोड़ने का लगातार काम कर रहे
देखिए, दरअसल नीतीश कुमार को लेकर सारे दलों को ये लगता है, सारे दलों इन द सेंस bjp और आरजेडी को ये लगता है कि वो कभी भी एक अच्छा विकल्प हो सकते हैं, क्योंकि बिहार में उनके बिना सरकार बननी नहीं है अब तक।
हैं। हम्म। अब तक। हम्म।
अब अगर सरकार बनाने के लिए हर कोई उन पर सॉफ्ट होता है, ये कहता है कि आपकी इनके साथ बन नहीं रही, खुद bjp के नेता भी कहते हैं, कई बयान तो इसलिए भी दे दिए जाते हैं ताकि bjp और जेडीयू के बीच तकरार हो जाए।
हम्म।
लेकिन बड़ी बात यह है कि तकरार से ज्यादा यहाँ पर उस सामंजस्यता को लोग देखना चाहते हैं जिसके अंतर्गत सरकार अपने कैबिनेट का विस्तार करे।
चल रही। हम्म।
क्योंकि मुख्यमंत्री का ये विशेषाधिकार होता है अपने कैबिनेट का विस्तार करना, ऐसे में कोई उन पर दबाव नहीं डाल सकता।
हम्म।
लेकिन बड़ी बात यह भी है कि दो तारीख को खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की औरंगाबाद और बेगूसराय में रैली होने वाली है। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या उसके पहले बिहार में कैबिनेट विस्तार हो जाएगा, क्योंकि bjp के कोटे से भी मंत्री बनने हैं, bjp के कोटे से एक बड़ा कोटा है जो मंत्री बनना, इंतजार इनको भी है कि क्या इन्हें मंत्री बनाया जा रहा है, क्योंकि जो मंत्री बनेंगे ये माना जा रहा है कि वो लोकसभा चुनाव नहीं लड़ने जा रहे हैं, तो जो मंत्री बनते ही वो जब लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे तो मामला वहां फंस जाएगा, चीजें थोड़ी क्लियर हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी भी हमारी कई नेताओं से बातचीत होती है, वो यही कहते हैं कि उन्हें खुद समझ नहीं आ रहा कि पार्टी आगे क्या दिशा निर्देश देती है, क्या उन्हें मंत्री बनाने जा रही है या लोकसभा चुनाव।
हम्म।
बल्कि स्थिति उनकी भी ऐसी है कि जो दिल्ली का दौरा लगा रहे थे, जो दिल्ली तक दौड़ रहे थे, उन्होंने भी अपने पांव को स्थिर कर लिया कि थोड़ा इंतजार करिए, कैबिनेट विस्तार हो जाने दीजिए। लेकिन कैबिनेट विस्तार की एक वो तारीख है जो फिलहाल आ ही नहीं रही है।
चलिए, तो आपको क्या लगता है ये कैबिनेट विस्तार क्यों नहीं हो रहा है? कमेंट करके मैं जरूर बताइए और बिहार की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar Tak. नमस्कार।